नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि कुछ समय से हमारी ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चल रही है, जिसमें हम बेसिक से लेके और एडवांस तक astrology पढ़ाएंगे। और अगर आप उस सीरीज को पूरा अटेंड करते हैं या पूरा पढ़ लेते हैं तो एक कोई शक नहीं कि आप अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। आप जरा उसको देखिएगा, उसकी चौंतीस पैंतीस पार्ट हो चुके हैं, बाकी अगला पार्ट हम बता रहे हैं। तो आज हम बताएंगे पंचधा मैत्री के बारे में कि पंचधा मैत्री और ग्रहों की मैत्री कैसे निकालें। देखिए, ग्रहों की मैत्री, नैसर्गिक मित्र, शत्रु, सम, ये सब चीज दी हुई होती है। इसकी एक टेबल दी हुई होती है। कोई भी किताब आप उठा लीजिए, चाहे वो बृहत पाराशर हो, शास्त्र हो, चाहे वो कोई भी बुक हो, उसमें हर जगह वो टेबल दी हुई होती है। मैं आपको वो टेबल भी एक बार शेयर कर देता हूं ताकि आपको आसानी रहे उस टेबल को देखने में भी। तो ये टेबल जो होती है, ये दी हुई होती है मित्र शत्रु की। ठीक है कि इनको आ, याद करना लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट काम होता है। जैसे ये टेबल मित्र शत्रु की दे रखी है, ये इसमें हर ग्रह के मित्र कौन है, शत्रु कौन है, सम कौन है, ये दिए हुए हैं। लेकिन ये बहुत प्रैक्टिस से आता है। जब आप बार बार यूज करते रहते हैं, बार बार देखते रहते हैं, तब आपको मालूम चलता है कि भाई सूर्य बुध जो है वो सूर्य को मित्र मानता है, लेकिन सूर्य बुध को सम मानता है, वो मित्र नहीं मानता। क्योंकि एकदम गिव एंड टेक भी नहीं है कि कोई किसी को मित्र माने, कोई किसी को वो भी उसको मित्र माने, ऐसा भी नहीं है इसके अंदर। कोई किसी को मित्र मानता है लेकिन दूसरा उसको सम मानता है, तो वो भी बहुत होती है। कोई किसी को सम मानता है लेकिन दूसरा उसको शत्रु मानता है, ये बहुत इसके अंदर वो होता है। जैसे शुक्र है, वो मंगल को सम मानता है, शुक्र मंगल को सम मानता है, मंगल भी चलिए शुक्र को सम मानता है, गुरु को शुक्र सम मानता है, लेकिन शुक्र को गुरु शत्रु मानता है। तो इसलिए आ, मतलब कोई गिव एंड टेक वाला मेथड नहीं है इसके अंदर कि भाई वो उसको शत्रु मानता है तो वो भी शत्रु मानता है, वो मित्र मानता है तो वो भी मित्र मानता है। ये इसके अंदर मेथड नहीं है। ये चीज हम लोगों को याद करनी पड़ती है और याद करने में समय लगता है थोड़ा इसको, जब तक प्रैक्टिस करते रहते हैं धीरे धीरे याद हो जाती है। इसके सिवा मैंने आपको ये भी बताया था कैसे हम लोग ग्रहों को और सिंपल तरीके से देख सकते हैं। लेकिन तरीका ऐसा होना चाहिए कि जिस तरीके से हम लोग ये निकाल सकें। मान लिया कि आपको कहीं भी आप भूल गए कि सूर्य के मित्र कौन है, शत्रु कौन है, सम कौन है, तो आपके पास कोई फॉर्मूला ऐसा होना चाहिए कि जिसके फॉर्मूले की वजह से आप उस चीज को निकाल सकें। तो उसी के लिए ये फॉर्मूला है कि आप डिफरेंट ग्रहों के मित्र शत्रु सम कैसे निकाल सकते हैं। एक तो मित्र होते हैं, एक शत्रु होते हैं, एक सम होते हैं। मैंने आपको बताया था कि शत्रु तो मित्र शत्रु तो क्लियर है, नाम से ही क्लियर होते हैं। सम होते हैं जो तटस्थ होते हैं, भाई ठीक है, हेलो कर लिया, हेलो हाय कर लिया, नमस्ते कर ली, मिल गए तो हालचाल पूछ लिया, इससे ज्यादा की दोस्ती नहीं होती। वो लोग सम होते हैं, वो ग्रह सम होते हैं।
तो अब कैसे निकालें किसी भी ग्रह के मित्र, शत्रु और सम कैसे निकालें? तो उसके लिए सबसे सिंपल फॉर्मूला दिया हुआ है कि जिस भी ग्रह के आपको मित्र, शत्रु और सम निकालने हैं, उस ग्रह की मूल त्रिकोण राशि जो होती है वो हम लोगों को मालूम है, जो हमने पीछे पढ़ी है कि ग्रहों की दो राशियां होती हैं, दो राशियों में से एक राशि मूल त्रिकोण होती है, लेकिन सूर्य चंद्रमा की एक ही राशि है, तो वो वहीं से हम लेंगे। अब जैसे तो होना क्या है कि किसी भी ग्रह की मूल त्रिकोण राशि को आप लगन बना लीजिए। जैसे सूर्य के मित्र हम लोगों ने निकालने हैं कि भाई सूर्य के मित्र कौन है, शत्रु कौन है, सम कौन है, ये हमारी टास्क है। इस टास्क के अनुसार हमको सूर्य के मित्र, शत्रु और सम निकालने हैं। हमको नहीं मालूम, टेबल नहीं हम देख रहे, हम इसको वैसे ही कैलकुलेट करना चाह रहे हैं। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो इसके लिए सूर्य की जो मूल त्रिकोण राशि होती है वो सिंह होती है। दो चीज याद रखनी है कि सूर्य की मूल त्रिकोण राशि कौन सी है और सूर्य की उच्च राशि कौन सी है, मेष होती है। बस आप दो चीज याद रखिए, ये तो आपको याद होंगी और याद हो गई होंगी अब तक तो, जब उच्च नीच राशियां वगैरह आपको मूल त्रिकोण राशि कौन सी है, उच्च नीच राशि कौन सी है। तो सूर्य की मूल त्रिकोण राशि को याद रखिए वो सिंह होती है, सूर्य की उच्च राशि को याद रखिए वो मेष होती है। अब सूर्य की जो मूल त्रिकोण राशि है सिंह, इसको लगन बनाइए और कुंडली, एक कुंडली डिजाइड कर लीजिए। ये कुंडली बन गई आपकी। देखिए सूर्य की मूल त्रिकोण राशि सिंह है, हमने सिंह को लगन बनाया तो पहले नंबर भाव में हमारी सिंह राशि आ गई, दूसरे भाव में कन्या राशि आ गई, तीसरे भाव में तुला राशि आ गई, चौथे भाव में वृश्चिक राशि आ गई और इसी प्रकार से अन्य भावों में अन्य राशियां आ जाती। तो कहने का मतलब यह है कि जिस भी ग्रह के मित्र, शत्रु या सम हमको निकालने होते हैं, उस ग्रह की मूल त्रिकोण राशि को आप लगन बना लीजिए, लगन बना के कुंडली बना लीजिए। फिर क्या होगा? फिर ये देखिए कि वहां से दूसरे, चौथे, पांचवें, आठवें, नवे, बारहवें, यानी कि इस राशि से दूसरे, दूसरा ये हुआ, चौथा कौन सा हुआ, तीन, चार, चौथे, पांचवे, फिर छठे, सातवें, आठवें, आठवां देखना पड़ेगा, फिर नौवां देखना पड़ेगा, फिर दस ग्यारह छोड़ दो, फिर बारहवां देखना। कहने का मतलब यह है कि जो मूल त्रिकोण राशि है उससे दूसरा भाव, चौथा भाव, पांचवा भाव, आठवां भाव, नौवां भाव और बारह भाव में जो राशि बैठी है उनके जो स्वामी हैं वो उस ग्रह के मित्र होंगे। या इसमें एक एक्सेप्शन ये भी है कि सपोज करो कि सूर्य की उच्च राशि एक नंबर है, लेकिन वो दो, चार, पांच, आठ, नौ, बारह भाव में नहीं आती, लगन से दो, चार, आठ, बारह, नौ, बारह भाव में नहीं आती, किसी और भाव में आती है। अब हमारे हिसाब से तो ये हुआ कि भाई दूसरे, चौथे, पांचवें, आठवें, नौवें और बारहवें भाव में बैठे स्वामी जो होते हैं, राशियों के स्वामी मित्र होते हैं। इसका मतलब तीसरा भाव में बैठा हुआ जो राशि है उसका स्वामी शत्रु होगा। लेकिन अगर तीसरे भाव में बैठा हुआ राशि जो है वो जिस ग्रह के मित्र निकाल रहे हैं उस ग्रह की उच्च राशि है, तो उस केस में वो शत्रु नहीं रहेगी, वो मित्र बन जाएगी।
तो कहने का मतलब यह है कि सूर्य या कोई भी ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि से और अपने दूसरे पांच, चौथे, पांचवें, आठवें, नवें, बारहवें भाव में बैठी हुई राशि के स्वामी से मित्रता रखता है और जो अपनी उच्च राशि होती है उसके स्वामी से भी वो अपनी मित्रता रखता है और बाकी जो स्थान होते हैं उनमें उसके शत्रु हो जाते हैं। और अगर दोनों जगह से कहीं शत्रु आए, कहीं मित्र आए, तो वो दोनों मिलकर सम हो जाते हैं। मान लीजिए एक जगह से शत्रु आ रहा है, ऐसा भी पॉसिबल है कि आपको एक बार एक ग्रह शत्रु मिल जाए, दूसरी बार एक ग्रह मित्र सब मिल जाए आपको, सब मित्र मिल जाए आपको, तो दोनों को मिला के फिर वो सम हो जाता है। अभी हम निकाल के आपको दिखाएंगे तो उससे आपको आसानी हो जाएगी बहुत ज्यादा। तो यही मतलब आप समझिए कि जिस भी ग्रह के मित्र आपने निकालने हो, मित्र शत्रु सब निकालने हो, उस ग्रह की मूल त्रिकोण राशि को लगन बना लीजिए और उससे दूसरे, चौथे, पांचवें, आठवें, नवें, बारहवें भाव को देखिए, वहां पे जो राशियां हैं उन राशियों के स्वामी उस ग्रह के मित्र होते हैं। इसके अलावा उस ग्रह की जहां पे उच्च राशि है उसका स्वामी भी उस ग्रह का मित्र होता है। अब कैसे देखते हैं, देखिए सूर्य के मित्र निकाल रहे हैं हम लोग, तो सूर्य की राशि का मूल त्रिकोण राशि का लगन हमने बना लिया पांच नंबर। सेकंड स्थान देखिए, दूसरा स्थान, दूसरे स्थान में कौन है? बुध की राशि है, तो बुध जो है ये मित्र हो गया। तो चौथा स्थान पर आइए, चौथे स्थान में राशि कौन सी है? आठ नंबर राशि है, तो मंगल मित्र हो गया। फिर पांचवें स्थान पे आइए, तो पांचवें स्थान पर कौन सी राशि है? नवी राशि है, तो बृहस्पति मित्र हो गया। फिर आठवें स्थान पर आइए, आठवें स्थान में कौन सी राशि है? बृहस्पति की राशि है, तो बृहस्पति मित्र हो गया। फिर आइए नवे स्थान पे, नवे स्थान में किसकी राशि है? मंगल की राशि है। ये वैसे इसकी उच्च राशि भी है, तो इसलिए दोनों चीज कवर हो जाती है यहाँ पे। ये उच्च राशि भी है सूर्य की, तो ये नवे राशि में मंगल का स्वामी मंगल बनता है, तो मंगल मित्र हो गया। फिर आइए बारहवें स्थान पे, तो बारहवें स्थान में चंद्रमा की राशि है, तो चंद्रमा इसका मित्र हो गया। तो इस प्रकार हमने निकाले कि सूर्य के मित्र जो बनते हैं, बुध बनता है, मंगल बनता है, बृहस्पति बनता है, फिर बृहस्पति बनता है, क्योंकि बृहस्पति की दो राशियां हैं तो दोनों जगह वो मित्र बन के आ रहा है, और मंगल बनता है और चंद्र बनता है। अब शत्रु पाइए, तो शत्रु के लिए कौन सा स्थान देखना पड़ेगा हमको? तीसरा, छठा, सातवां, दसवां और ग्यारहवां, क्योंकि दूसरा, चौथा, पांचवा, आठवां, नौवां, बारहवां तो हो गया। अब स्थान हमको देखना है तीसरा, छठा, सातवां, दसवां और ग्यारहवां। तीसरे स्थान पर आइए, पहला, दूसरा, तीसरा। तीसरे स्थान का स्वामी बनता है शुक्र, तो शुक्र शत्रु हो गया। फिर आइए कौन से स्थान पे? छठे स्थान पे। छठे स्थान का स्वामी बनता है शनि, तो शनि सूर्य का शत्रु हो गया। फिर आइए सातवें स्थान पे, सातवें स्थान में शनि बनता है दोबारा से, तो शनि फिर उसका सूर्य का शत्रु हो गया। फिर आइए दसवें स्थान पे, दसवां स्थान है इसमें शुक्र की राशि है, तो शुक्र शत्रु हो गया। ग्यारहवें स्थान पर आइए, ये बुध की राशि है, तो बुध शत्रु हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि इस फॉर्मूले से अगर हम निकालते हैं तो शुक्र, शनि, शुक्र, शनि और बुध, ये तीनों शत्रु आते हैं सूर्य के। लेकिन एक चीज आपने देखी होगी कि जब हमने मित्र निकाले थे उस केस में बुध मित्र भी आ रहा था, बुध जो है वो मित्र भी आया था, क्योंकि बुध की राशि थी वो दूसरे स्थान में थी, और दूसरे स्थान में, चौथे स्थान में, पांचवें स्थान में, आठवें स्थान में, नौवें स्थान में और बारहवें स्थान में बैठे ग्रह की जो राशि है, जो राशि है उसका स्वामी मित्र होता है। तो जब बुध वहां मित्र भी आया और बुध यहाँ शत्रु भी आ गया, तो इसका मतलब यह है कि वो मित्र शत्रु बनके सम हो गया। तो कहने का मतलब यह है कि सूर्य के मित्र तो हो गए मंगल, बृहस्पति और चंद्र, मंगल, बृहस्पति और चंद्र, और बुध जो है वो सम हो गया, क्योंकि बुध यहां पर मित्र आया है और इस फार्मूले से बुध जो है वो आपका शत्रु आया है। तो बुध हो गया सम और शुक्र और शनि हो गए शत्रु। सिंपल फार्मूला है, समझ में आ गया होगा मुझे लगता है आपको, कोई समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, उससे आपको और समझ में ठीक से आ जाएगा। अब की बार मान लिया हमें बुध के मित्र शत्रु सम निकालने हैं कि जो ग्रह बुध है उसके मित्र कौन है, शत्रु कौन है और सम कौन है बुध ग्रह के। तो मैंने जैसे पहले बताया कि आपको जिस भी ग्रह के मित्र शत्रु निकालने हो, पहले उस ग्रह की मूल त्रिकोण राशि को लिख लीजिए। मूल त्रिकोण राशि कन्या होती है और उसकी उच्च राशि भी कन्या होती है। दोनों राशियों को लिख लीजिए, क्योंकि ये दोनों राशि जहां पे आएंगी उसके स्वामी बुध के मित्र होंगे। कन्या राशि तो बुध की है ही, मूल त्रिकोण राशि तो बुध, बुध का मित्र तो है ही, इसमें कोई डाउट वाली बात ही नहीं है। और जो बुध की राशि है कन्या, तो वो भी बुध मित्र ही माना जाएगा। तो अब क्या करना है कि जो बुध की मूल त्रिकोण राशि है उसको लगन बना लीजिए। तो बुध की मूल त्रिकोण राशि बनती है कन्या, छह नंबर। तो छह नंबर को हमने लगन बना लिया। तो छह नंबर को लगन बना के जब हमने कुंडली बनाई तो छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी राशि आ गई। तो इस तरीके से हमारे बारह भावों में ये राशियां आ गई। छह नंबर को हमने लगन बनाया। अब हमारा फार्मूला क्या है कि दूसरे स्थान में, चौथे स्थान में, लगन से, लगन से दूसरे स्थान में, चौथे स्थान में, पांचवें स्थान में, आठवें स्थान में, नौवें स्थान में और बारहवें स्थान में जो राशि है उसका स्वामी तो हुआ मित्र। अब लगन से दूसरे स्थान में लगाओ, लगन से दूसरा स्थान कौन सा है? ये वाला बनता है। इसमें कौन सी राशि है? इसमें राशि है शुक्र की, तो शुक्र तो हो गया मित्र। अब लगन से चौथा स्थान कौन बनता है? लगन से चौथा स्थान बनता है ये। यहां पे कौन सी राशि है? बृहस्पति की, तो बृहस्पति मित्र हो गया शुक्र का, बुध का, तो बुध का बृहस्पति मित्र हो गया। अब आइए पांचवें स्थान पे, पांचवें स्थान पे कौन सी राशि है? शनि की, तो शनि मित्र हो गया बुध का।
अब आइए आठवें स्थान पे, तो आठवां स्थान बनता है ये, यहाँ पे कौन सी राशि है? मंगल की, तो मंगल बुध का मित्र हो गया। अब आइए नौवें स्थान पे, तो नौवें स्थान पे कौन सी राशि बनती है? शुक्र की, तो शुक्र मित्र हो गया बुध का। फिर कौन सा है? दो चार पांच आठ नौ बारह। आइए बारहवें स्थान पे, तो बारहवें स्थान में जो राशि बनती है सूर्य की है, तो सूर्य मित्र हो गया। तो ये तो हो गए मित्र इनके। अब इसी प्रकार से इनके शत्रु निकालेंगे। शत्रु के लिए हमने क्या देखा, देखना है कि तीसरे, छठे, सातवें, दसवें और ग्यारहवें स्थान में जो राशि है, लगन से तीसरे, लगन से छठे, सातवें, दसवें और ग्यारहवें स्थान में जो राशि है, उनके स्वामी जो होंगे वो उसके शत्रु होंगे। तो शत्रु निकाल लेते हैं। अब तीसरे स्थान में अगर आप आए तो तीसरे स्थान में कौन बैठ, किसकी राशि है? एक दो तीन, लगन से तीसरे स्थान में मंगल की राशि है, तो मंगल हो गया शत्रु। फिर छठे स्थान में आइए, छठे स्थान में किसकी राशि है? शनि की, तो शनि हो गया शत्रु। फिर सातवें स्थान में आइए, सातवें स्थान में राशि किसकी है? बृहस्पति की, तो बृहस्पति हो गया शत्रु। फिर दसवें स्थान में आइए, दसवें स्थान में राशि किसकी है? बुध की, तो बुध आपका शत्रु में आ गया। वो तो खैर आपका बुध है तो बुध को तो आपको लेना ही नहीं है, क्योंकि बुध के ही मित्र शब्द शत्रु निकाल रहे हैं हम लोग। फिर आइए ग्यारहवें स्थान पे, तो चंद्रमा है, चंद्रमा की राशि है, तो चंद्रमा इसका शत्रु आ गया बुध का। अब कहने का मतलब यह है कि शुक्र तो निर्विवाद रूप से फ्रेंड हो गया उसका, शुक्र भी और सूर्य भी, क्योंकि सूर्य यहां पर आ रहा है और शुक्र यहां पे आ रहा है, तो ये दोनों जो ग्रह आ रहे हैं ये इधर रिपीट नहीं हो रहे, शत्रु साइड में रिपीट नहीं हो रहे, शत्रु साइड में नहीं है। तो शुक्र और सूर्य ये दोनों मित्र हो गए। अब बृहस्पति को यहां देखिए कि बृहस्पति मित्र में भी आता है और बृहस्पति शत्रु में भी आता है, तो ये सम हो गया बृहस्पति। मंगल मित्र भी आता है और मंगल शत्रु भी आता है, तो मंगल भी सम हो गया बुध का। शनि, शनि मित्र में भी आ रहा है और शनि सम में भी आ रहा है, ये सॉरी शनि शत्रु में भी आ रहा है, तो शत्रु और मित्र दोनों मिलकर सम बन गए, तो शनि भी सम हो गया। तो मंगल, शनि और बृहस्पति सम हो गए, और चंद्रमा एक ऐसा अकेला ग्रह है जो शत्रु में है, मित्र में नहीं है, तो चंद्रमा इसका शत्रु हो गया बुध का। तो बुध के लिए, बुध के जो मित्र हैं वो शुक्र सूर्य हैं, और सम जो हैं वो मंगल, शनि और बृहस्पति हैं, और शत्रु उनका चंद्र है। तो इस प्रकार से आप मित्र और शत्रु इनके निकाल सकते हैं। बहुत सिंपल वे है निकालने का।
ध्यान बस इतना ही देना है कि आपको ग्रह की मूल त्रिकोण राशि और उच्च राशि का ध्यान रखना है। अगर ग्रह की उच्च राशि तीसरे, छठे, सातवें, दसवें, ग्यारहवें स्थान में आ रही है तो वहां उसको मित्र मान लीजिए, शत्रु मानने की बजाय। बस इतना आपको काम करना है। बाकी जो नंबर आपको दिए हुए हैं कि दूसरे, चौथे, पांचवें, आठवें, नवें, बारहवें भाव में लगन से बैठे हुए ग्रह मित्र और तीसरे, छठे, सातवें, दसवें, ग्यारहवें भाव में बैठे हुए ग्रह की राशि जो राशि है उसके स्वामी शत्रु होते हैं। और अगर शत्रु भी हो और मित्र भी हो तो दोनों मिलके सम बन जाते, तटस्थ बन जाते। तो इस तरीके से हम इन लोग इनके मित्र और शत्रु निकालेंगे। तो आशा करता हूं कि आपको ये पूरी तरीके से समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसके अलावा एक जरूरी सूचना यह भी है कि हम लोग एक अपना एडवांस astrology का कोर्स चला रहे हैं, बेसिक से लेकर एडवांस तक पढ़ाएंगे। तो जो लोग भी उसमें इंटरेस्टेड हैं पढ़ने के लिए वो ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे यहाँ कुंडली एनालिसिस भी होती है, कोई कुंडली दिखाना चाहें या हम अष्टकूट मिलान या इफेक्टिव मैच मेकिंग के बारे में भी छोटा हमारा शॉर्ट टर्म कोर्स है, वो जो करना चाहें हमारा कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्ण।